Hello student, today I am going to teach English, lesson number 10, things, क्या है children, things that go together, अब हुम देखेंगे children, things that go together, means, means क्या है children, things मतलब सामान होता है या कोई ये वस्तू होती है, जैसे cup, plate, ball, ये सब है न, वो things है, और that go together, that means what, go means जाना together, मतलब साथ में, कौन किस के साथ में है, वो हमें बताना है, ठीक है, अब देखेंगे हम, match the following things that go together, अब हमको क्या करना है, match करना है, things को go together, मतलब कौन सा things किस के साथ मेंच करता है, वो हमें match करना है, इसमें children, बहुत ही easy topic है आपकी, और बहुत interesting topic है children, तो first हम क्या देखेंगे children, यहाप पर क्या दिख रहा है, C, U, P, cup, अब हम cup किस के साथ मेंच करेंगे, बोट तुगेदर करेंगे, किस के साथ करेंगे children, तो cup के साथ क्या आता है children, saucer, क्या आता है, saucer, saucer क्या है, S, A, U, C, E, R, saucer, यह रहा, saucer, अब हम इसको क्या करेंगे children, इसमेंच कर देंगे, मैच किया, अब second क्या है children, table, है न, table है न, T, A, B, L, E, table, यह देखो table है, अब ही table को हम किस के साथ मैच करेंगे, chair के साथ, है न, C, H, A, I, R, chair, मैच हो गया children, अब देखो, है न, हम कैसे मैच करेंगे, cup को saucer के साथ करेंगे, table को chair के साथ करेंगे, अब हम third देखेंगे, third क्या है, ball, B, A, W, L, ball, ball के साथ किसको मैच करेंगे, हम ball किसके साथ मैच होगा, bat के साथ, B, A, T, bat, क्यूंकि, bat के साथ हम ball खेलते हैं, है न, अब आपका fourth क्या है children, paint है, क्या है, P, A, I, N, T, paint, अब हम paint किसके साथ मैच करेंगे, अगर हमारे पास paint है, तो हमारे पास brush भी तो होना चाहिए, न, तो अभी हम brush को ढूनेंगे, brush, हो गया, मिल गया brush, दे देखो, यह रहा brush, है न, B, R, U, S, H, brush, यह देखो, मैच हो गया, paint और brush को हमने match कर दिया, अब, अब आपका next क्या है, umbrella, क्या है, umbrella, तो umbrella हम कभी use करते हैं, children, rainy season में, तो अभी हम rainy season में use करते हैं, तो हम rain को इसमे identify करेंगे, डूनेंगे कि कहां पे है, तो umbrella क्या है, children, U, M, B, R, E, double L, A, umbrella, अभी rain का है, children, डूनेंगे, यह रहा rain, है न, rain भी मिल गया हमारा, अब हम इसको match करेंगे, rain से match कर दिया, R, A, I, N, rain, match हो गया, children, अभी next क्या है, hen, अभी hen को हम किसे match करेंगे, hen किसे साथ रहती है, अगर hen है, तो egg है, hen नहीं है, तो egg भी नहीं है, है न, तो hen, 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 e, g, g, egg, या, e, double, g, egg, ऐसे, यह भी match हो गया, अभी next क्या है, lock, अभी आपके पास सिर्फ lock है, अगर key नहीं रहेगे, तो आप कैसे lock करेंगे, मैं, okay children, तो मैं क्या बोल रहे थी, तो, हाँ, key से करेंगे, है न, key से करेंगे, तो आप लोग कैसे करेंगे, k, e, y, key, l, o, c, k, lock, तो हमने क्या किया, match कर दिया, key को और lock को match कर दिया, अब next क्या है, pencil, अब हमारे पास pencil है, सिर्फ pencil है, तो हम pencil लेकि क्या करेंगे, pencil है, तो उसके लिए हमें book भी तो चाहिए न, notebook, जिस पे हम लिख सके, अकेली pencil पेचारी का कोई काम नहीं रहता है, pencil के साथ notebook भी होना, compressor ही होता है, जरूरी होता है, है न, तो अभी देखो यह क्या है, pencil, प, E, N, C, I, L, pencil, और notebook का क्या है, N, O, T, E, B, O, K, book, notebook, pencil, notebook, देखो, आपका match the following जो है, वो complete हो गया, children, बहुत ही easily complete हो गया, तो आप लोग क्या करेंगे, children, ऐसे ही आप लोग match करेंगे, ओके, children, अभी देखो, brush को touch नहीं था, तो मैंने brush को भी touch कर दिया है, तो अब हम देखेंगे, same, यहाँ पे picture के साथ हमें match करना था, और यहाँ पे हमें क्या करना है, सिर्क word, word के साथ match करना है, तो फिर हम क्या करेंगे, इसको ऐसे match करेंगे, ठीक है, match the pierce, match the pierce, क्या करेंगे, cup, अभी देखो, हमने उपर कैसे match किया है, cup को किसे match किया है, saucer से, तो यहाँ पे saucer को डूनेंगे, कहा है saucer, हाँ, यह रहा saucer, तो हमने match कर दिया saucer को, खीक है, अब देखो यहाँ पे क्या है चिल्डरन, टेबल, अब हमने टेबल के साथ किसको मैच किया था, चेयर को किया था न, तो यहाँ पे भी चेयर को करेंगे बॉल, बॉल को किसके साथ किया था, बैट के साथ, बैट के साथ करेंगे paint, paint को किसके साथ गया था, brush के साथ तो brush से करेंगे अब देखो, amrela amrela को किसके साथ गया था, rain के हो गया rain match हो गया, hand egg lock key, pencil notebook आपका matching हो गया children बहुती interesting आपको क्योंकि little little children को matching करने में बहुत मज़ा आता है children, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग matching बहुत interest से करेंगे, और picture भी बहुत easy है children बस इसमें hard picture कौन सा एक hand है, जो आप roughly भी बनाएंगे तो भी चलेगा, बाकि जितना इसमें picture है, मैंने सब आपको सिखाया है, है ना picture, मैंने सब आपको करना सिखाया है, senior kg में तो आपको I hope आपको आएगा, easily आप कर पाएंगे, roughly picture बनाएंगे तो भी चलेगा, और यहाँ पर जैसे यह हुआ है ना आप ऐसे एकदम पुरा यह neat and tidy करेंगे ऐसे गिचमिट करके नहीं देंगे मुझे तो और यह जो है ना यह जो आपका है match the match the pairs जो दिया है ने children इसको आप करेंगे यह दिखो, one page पे यह करेंगे और दूसरे page पे यह करेंगे यह नहीं कि एकी page पे सब कचरा कर देंगे असा नहीं करना है, ठीक है और यह आपको two page लगेगा तो two page में, हाँ two page तो लगेगा ही in fact two page लगेगा तो आप two page यूज करके two page, two page इसको यूज कर लेना हो जाएगा क्यूंकि neat and tidy आपकी handwriting मुझे दिखनी चाहिए okay children तो आपको यह जो picture वाला matching है आपको one time करना है और word matching आपको two time करना है children homebook में okay children I hope आपको यह lesson समझा होगा things that go together okay children वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो like और subscribe करना न भूले okay thank you